हेलो फ्रेंड्स, मैं आशिमा स्वागत करती हूँ आप सबका अपने चैनल KITCHEN PARTNERS TM में एक नई रेसिपी के साथ। आज हम बनाने जा रहे हैं चटपटे भरवें करेले। बहुत ही ज़्यादा आसान तरीके से बनाए हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। आप एक करेले की जगह पे दो करेले खा जाएँगे। तो आप एक बार इस रेसिपी को ध्यान से ज़रूर देखिएगा और एक बार घर में ट्राई ज़रूर कीजिएगा। तो रेसिपी देखने से पहले आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन बटन भी प्रेस करें ताकि कोई भी वीडियो डालूँ तो नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो प्लीज़ वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा। सबसे पहले हम लेते हैं करेले। यहाँ पर मैंने फ्रेश करेले ले लिए हैं, उनको अच्छे से धोकर ऊपर की डंडियाँ साइडों वाली मैंने काट दी हैं। डंडियाँ निकालने के बाद यहाँ पर मैंने करेले को अच्छे से छील दिया है। जो करेले का छिलका है वो फेंकना नहीं है, उसको रखना है, वो बहुत काम आएगा अभी। तो इसी तरह से मैंने सारे करेले अच्छे से पिलर के साथ छील लिए हैं। आप चाहे तो सिंपल चाकू के साथ भी छील सकते हैं। जैसे ही हम करेले को छील लेंगे तो उसके अंदर से ऐसे कट लगा देते हैं। सारे करेले के अंदर से लंबे वाले कट लगा देने हैं। ध्यान रखिएगा बीज पक्का नहीं होना चाहिए और लाल नहीं होना चाहिए। और जो हमने करेले का छिलका रखा था उसमें हम थोड़ा सा नमक लगाकर साइड में रख देते हैं ताकि जो करेले का कड़वापन है वो छिलके के अंदर ना आए। नमक लगाने से जो एक्स्ट्रा कड़वापन है और पानी है वो निकल जाएगा। इसको हम रख देते हैं आधे घंटे के लिए। अगर आपके पास आधा घंटे का टाइम नहीं है आप पाँच दस मिनट के लिए भी रख सकते हैं। यहाँ पर करेले देखिए इस तरीके से करेले और करेले के बीज को हम निकाल देते हैं। यहाँ पर मैंने चम्मच लिया है, चम्मच की बैक साइड से हम करेले के बीज निकाल रहे हैं। चम्मच की बैक साइड की डंडी से करेले के बीज इजीली निकल जाएँगे। बीज इजीली निकल रहा है। इसी तरह से सारे करेलों के बीज निकाल देने हैं। करेले सारे खाली कर देने हैं। इस बीज को भी हमने फेंकना नहीं है और जो ये करेले हैं, करेलों पर भी हम थोड़ा सा नमक लगा देंगे। ध्यान रखिएगा जो बीज है थोड़ा पक्का है तो उसको निकाल दीजिएगा, थोड़ा सा कच्चा है तो रख लीजिएगा। अगर लाल रंग का बीज है उसको भी फेंक दीजिएगा, वो किसी काम का नहीं होगा। ये सॉफ्ट वाले बीज हैं, मैंने रख दिए हैं और करेलों पर हमने नमक लगा के रख दिया है।
आप चाहें तो अगर ज़्यादा टाइम के लिए रखना चाहते हैं, ज़्यादा टाइम के लिए रख दीजिएगा नमक लगाकर। अगर आप पाँच दस मिनट के लिए रखना चाहते हैं तो पाँच दस मिनट के लिए भी रख सकते हैं। यहाँ पर मैंने एक प्याज लिया है, करेले के बीज ले लिए हैं मैंने, हरी मिर्च, प्याज को काट लिया है, चॉपर की सपोर्ट से मैंने चॉप कर लेना है इसको अच्छे से। यहाँ पर चॉप कर लिया है और जो करेले के छिलके हैं, नमक लगा कर रखा था, वो भी हम पानी निकाल देते हैं। देखिए कड़वे वाला पानी साइड में निकल गया है, एक्स्ट्रा पानी, इसको निचोड़ कर ये भी प्याज के मटेरियल के साथ ही हम रख लेते हैं। यहाँ पर मैंने oil गरम कर लिया है, उसमें थोड़ी सी हींग डाल दी है और जो मैंने प्याज, करेले का छिलका और बीज रखे हुए थे कट करके, उसको मैं थोड़ा सा पका रही हूँ कढ़ाई में। अच्छे से हम इसको पका रहे हैं। जैसे थोड़ा सा पक जाएगा उसमें थोड़ी सी हल्दी, लाल मिर्च, नमक डालकर इसको हिला देते हैं। दो मिनट के लिए पका देंगे और जैसे थोड़ा सा पक जाएगा तो इसमें एक चम्मच भरकर मैं आमचूर पाउडर भी डाल देती हूँ। आमचूर पाउडर से क्या है, जो करेले का कड़पन कड़वापन नहीं लगेगा और जो हमारे करेले हैं वो चटपटे बनेंगे। और इसमें मैंने थोड़ा सा dhaniya powder भी डाल दिया है सूखे वाला। अच्छे से हिला देते हैं। मिक्स करके हम इस गैस का फ्लेम भी बंद कर देंगे और जो ये मसाला है इसको थोड़ा सा ठंडा होने देते हैं। यहाँ पर हम करेले देख लेते हैं, करेले को धोकर रख लिया था, इसका पानी निकाल देते हैं एक्स्ट्रा वाला। एक्स्ट्रा पानी निकल गया है तो जो हमने मसाला तैयार किया है वो करेले के अंदर अच्छे से भर देते हैं। ये मैं सारा मसाला अच्छे से भर देती हूँ करेले के अंदर। जैसे हम करेले के मसाले भर देते हैं, करेले के अंदर फीलिंग अच्छे से भर देते हैं, बहुत ही ज़्यादा चटपटे लगेंगे। आप देखिएगा थोड़ा सा फ्राई करेंगे तो एक धागा ले लेते हैं, रील ले लेते हैं, उस धागे की सपोर्ट से हम करेले को अच्छे से बाँध देंगे ताकि जो ये मसाला है बाहर नहीं निकले पकाते हुए। देखिए इसी तरह से हम धागे की सपोर्ट से करेले को बाँध देते हैं। सारे ही करेले मैंने बाँध दिए हैं। देखिए इस तरह से। तो कढ़ाई में oil गर्म कर लेते हैं। कढ़ाई में थोड़ा सा oil डालना है हमें, तो उसी में हम इस करेले को स्लो फ्लेम पे पका लेंगे।
अगर हाई फ्लेम होगा तो करेले जल जाएँगे। इसको स्लो फ्लेम पे अच्छे से पका लेते हैं। और धागे धागे बंधने, बांधने का ये फ़ायदा है कि जो अंदर की फिलिंग है करेले के, वो बाहर नहीं निकलेगी। और थोड़ी देर ढक कर इसको पका लिया है स्लो फ्लेम पे। और धीरे धीरे इसका साइड पलट, पलटते रहेंगे और करेले पक जाएँगे अच्छे से। सारी तरफ़ से हम करेलों को पका लेते हैं। यहाँ पर हमारे करेले बनकर रेडी हो चुके हैं। देखिए इस तरह से हमने पकाने हैं। तो हम साइड में सर्व कर लेते हैं सर्विंग प्लेट में। अगर आपको हमारे ये करेले की रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और शेयर ज़्यादा से ज़्यादा कीजिए ताकि ऐसी वीडियोस मैं और भी डालती रहूँ। और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको कैसे लगे हैं ये करेले। हम इसको अभी धागा खोल लेते हैं। जब खाना है तो धागा खोल कर ही खा लीजिएगा। आसानी से ये धागा अलग हो रहा है करेले से। और प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा हमारे चैनल को। ऐसे सपोर्ट करते रहिएगा और जल्दी जल्दी से हम एक नई रेसिपी भी लाएँगे। अगर आप कमेंट सेक्शन में बताएँगे आपको कौन सी रेसिपी चाहिए तो आप बताइएगा और हम आपको बनाकर दिखाएँगे। देखिए करेले कितने अच्छे लग रहे हैं, सॉफ्ट लग रहे हैं। आप मॉर्निंग ब्रेकफास्ट के लिए रख दीजिएगा बनाकर तो हफ़्ते दस दिन के लिए कहीं नहीं जाएँगे, करेले ख़राब नहीं होते हैं। और जल्दी से मिलेंगे नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए thank you, bye.